पलपल की खबर कवरधा के प्रसासनिक हलकों में उस वक्त हड़कम की स्थिती निर्मित हो गई जब विभिन समस्याओं से परिशान नगर पंचयत बोड़ा के लोगों ने वन मंत्री मुहम्मद अकबर का काफिला रोक दिया काफिला रुकते ही महलाओं ने मंत्री को जम कर खरीखोटी सुना महलाओं का आरोप है कि उनकी समस्याओं को लेकर इस्थानिय प्रशासन गंभिर नहीं है आवास रासनकार्ड सहित पट्टे की मांग उनके द्वारा पिछले लंबे समय से की जा रही है लेकिन नगर पंचयत उनकी मांगों को मानना तो दूर विचार करने की भी जहमत नही उठा रहा है यही वजह है कि परिशान होकर उनके द्वारा मंत्री का काफिला रोकने की हिमाकत करनी पड़ी बोड़ला से तरेगाउं जाने के दोरान महलाओं की भीड मंत्री के गाड़ी के सामने आ गई जिसके बाद मजबूरान काफिला को रोकना पड़ा महलाओं की समस चाहित के इस लापरवाह भरे रवये से मंत्री काफी नराज नजर आएं और जल्द से जल्द समस्या समधान के निर्देश दिये द्याननी देवत है वहम अधिकारी कर्मचारी से नेता से हम बुनला चाहतन के हमला पट्ट हम लावास मिले हम मस्दूर आदमी है हम कहां जाएंगे मारा पास कुछ नहीं है परिवार है वहां तो दो ड्हाइश सब मस्वाब मकान है पूरा वदेल होगी तुके है और पुराना अध्यक्रईश है वो करबाद भी दवाद चुके है और अभी तत के पुरीन द्यामदिश आव हमार जमीन है वह जमीन आन के तानमा अध्यक्षा ओपन करें कवरधा से के सेन 24 के लिए प्रहलाद साहू की रिपोर्ट